सुरक्षित नहीं भगवान, मंदिर में बदमाशों ने की चोरी, वीडियो सोशल मीडिया में वायरल, पुलिस ने किया एनकाउंटर में ढेर। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिस्ट। आए दिन चोरी, डकैती, लूट की खबरें आती रहती हैं। वहीं अब मंदिरों में भी भगवान सुरक्षित नहीं है, जहां लगातार मूर्ति चोरी की घटनाएं बढ़ रही हैं। सरकार की लाख कोशिशों के बाद भी राज्य के मठ मंदिरों से कीमती और प्राचीन मूर्तियों की चोरी की घटनाएं नहीं रुक रही हैं। सबसे बड़ी बात तो यह है कि लाखों करोड़ों की संपत्ति वाले मठ मंदिरों की सुरक्षा की भी कोई खास इंतजाम नहीं है। इसी बीच पुलिस ने तगड़ा एक्शन लेते हुए मंदिर में चोरी करने वाले बदमाशों का एनकाउंटर कर दिया। आज इसी पर विस्तार से बात करेंगे और जानेंगे क्या है पूरा मामला। उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर में बदमाशों के हौसले बुलंद दिखाई दिए। नोएडा कमिश्नरेट पुलिस लाख दावा करती है कि शहर में कानून व्यवस्था दुरुस्त है, लेकिन चोर इस व्यवस्था पर सेंध लगाने से बाज नहीं आते। जहां घरों में रह रहे लोगों के अलावा मंदिर में भगवान भी सुरक्षित नहीं है। अज्ञात चोरों ने भगवान के घर पर हाथ साफ कर दिया। नोएडा के एक प्राचीन मंदिर से भगवान की कीमती आभूषण और सामान चुराकर चोर आसानी से रफू चक्कर हो गए। चोरी की सारी वारदात मंदिर परिसर में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। बता दें कि सेक्टर उनचास थाना क्षेत्र के अंतर्गत सेक्टर सैंतालीस स्थित श्रीधाम मंदिर में बुधवार को देर रात करीब सवा दो और सुबह के चार बजे के बीच में घुसकर नकाबपोश बदमाश लाखों की ज्वेलरी चुरा कर ले गए। तो वहीं अब इस मामले में तगड़ी कार्रवाई पुलिस ने की है, जहां उत्तर प्रदेश में गौतम बुद्ध नगर पुलिस ने शनिवार को एक मुठभेड़ के बाद दो बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने जानकारी दी है। पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि ये बदमाश एक मंदिर में चोरी करने में शामिल थे और एनकाउंटर में एक बदमाश के पैर में गोली लगी है, जिसकी वजह से वो घायल हो गया। वहीं जोन प्रथम के पुलिस उपायुक्त डीसीपी विद्यासागर मिश्रा ने बताया कि थाना सेक्टर उनचास के तहत आने वाले सेक्टर 48 में स्थित एक मंदिर के पुजारी ने 13 मार्च को पुलिस को दी शिकायत में बताया था कि मंदिर से सोने के मुकुट, लड्डू गोपाल की मूर्ति और सोने का कड़ा आदि चोरी हो गया है। मिश्रा ने बताया कि मामले की जांच के दौरान पुलिस को पता चला कि मंदिर में चोरी करने वाले बदमाश चोरी का सामान बेचने के लिए ले जा रहे थे। उन्होंने बताया कि सूचना के आधार पर पुलिस ने उनकी घेराबंदी की और पुलिस से अपने आप को घिरा देख बदमाशों ने कथित रूप से पुलिस की टीम पर गोलीबारी कर दी। वहीं डीसीपी ने बदमाशों के साथ मुठभेड़ के बारे में जानकारी देते हुए आगे बताया कि जवाबी कार्रवाई करते हुए पुलिस ने भी गोली चलाई और एक गोली दीपक भारती नाम के बदमाश के पैर में लगी। उन्होंने बताया कि दीपक का साथी पिंटू तिवारी मौके से भाग गया, मौके से फरार हो गया, लेकिन पुलिस ने उसे भी पीछा करके पकड़ लिया। विद्यासागर मिश्रा ने बताया कि इस घटना में शामिल एक अन्य बदमाश की पुलिस तलाश कर रही है। उन्होंने बताया कि इस बदमाशों के पास से पुलिस ने मंदिर से चोरी किए गए नौ सोने के मुकुट, सोने की मूर्ति, सोने का कड़ा, लड्डू गोपाल की मूर्ति, अंग वस्त्र और सोने की नथ आदि बरामद किया है। दरअसल कुछ दिन पहले चोरी की घटना का एक फुटेज भी सामने आया था। फुटेज में दो नकाबपोश चोर एक बड़े सफेद थैले में मंदिर में विराजमान भगवान की मूर्ति से कीमती आभूषण आदि सामान चोरी करते हुए दिखाई दिए थे और ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुआ था। फिर घटना को लेकर मंदिर के पुजारी की तरफ से दो अज्ञात चोरों के खिलाफ थाने में मुकदमा दर्ज कराया। पुलिस के मुताबिक सेक्टर 45 सदरपुर में प्रकाश कुमार चौबे परिवार के साथ रहते हैं। प्रकाश सेक्टर सैंतालीस में बने श्री धाम मंदिर में पुजारी हैं। पुलिस को दी गई शिकायत में उन्होंने बताया कि वो मंगलवार रात 9:45 पर मंदिर बंद कर घर चले गए थे। बुधवार सुबह जब मंदिर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि मंदिर से चांदी के नौ मुकुट, दो ठाकुर जी की मूर्तियां और चार सोने के नथ गायब हैं, जिसके बाद उन्होंने स्थानीय निवासी और पुलिस को इसकी सूचना दी। मंदिर में चोरी की घटना को अंजाम देने वाले दो चोर सीसीटीवी कैमरे में कैद हुए। इस संबंध में पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया, केस दर्ज किया और अब तगड़ी कार्रवाई करते हुए आरोपी बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही साथ चोरी किया सामान भी बरामद कर लिया। वहीं आपको बता दें कि आजकल चोरी डकैती की खबरें लगातार सामने आ रही हैं। अब तो चोरों ने मंदिर को भी नहीं छोड़ा है। सोने चांदी की आंखें, जीभ, त्रिशूल, एक ही रात में चार मंदिरों में चोरी। जहां एक मामला पश्चिम बंगाल से सामने आया, जहां पूर्व वर्धमान से हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। यहां एक ही रात में गांव के तीन शिव मंदिर और एक काली मंदिर में चोरी हो गई। इस मंदिर में श्री श्री सिद्धेश्वरी काली माता मंदिर, श्री श्री रामेश्वरी जियो मंदिर, टोरकोना बरवारी शिव मंदिर और श्री श्री राज राजेश्वरी मंदिर के नाम शामिल है। पुलिस का कहना है कि सीसीटीवी फुटेज के आधार पर जांच की जा रही है। घटना खंडा घोष ब्लॉक के टोरकोना गांव की है। मंदिर के पुजारी श्यामल कुमार दत्ता और कल्पना चक्रवर्ती ने बताया कि मां काली और शिव की सोने की आंखें, मां काली के सोने की जीभ के साथ चांदी की आंखें, पेता, जीभ, त्रिशूल, बेलपत्र और शिव के गले से सांप की चोरी हो गई है। श्यामल दत्त ने भी ये बताया कि सुबह सात बजे एक ग्रामीण ने मुझे बताया कि आपके काली मंदिर का दरवाजा खुला है और लाइट जल रही है। इसके बाद वो दौड़ कर गए और देखा कि सचमुच माँ के मंदिर का दरवाजा खुला है और लाइट जल रही है, दरवाजे की चाबी और ताला टूटा हुआ है। फिर देखा कि माँ काली और शिव की आंखें, अन्य सामान गायब हो गया है। इसके बाद मंदिर में लगे सीसीटीवी की फुटेज देखी गई, जिसमें दिखाई दे रहा है कि करीब साढ़े बारह बजे दो लड़के मेरे घर की पिछली गली से गुजर रहे हैं। श्यामल दत्त ने बताया कि सिद्धेश्वरी काली माता मंदिर में पांच बार चोरी हो चुकी है। पिछले चार चोरियों में ना किसी की गिरफ्तारी हुई और ना ही कोई कार्रवाई हुई। देखते हैं इस बार क्या होता है। पुलिस को मामले की सूचना देने के बाद पुलिस आई, मंदिर का दौरा किया और सीसीटीवी फुटेज लेकर गई। इसकी लिखित शिकायत थाने में दर्ज की गई है। पुलिस का कहना है कि सीसीटीवी फुटेज के आधार पर जांच की जाएगी। देवी देवताओं को किया प्रणाम, फिर मूर्ति झोले में रख हुआ फरार। वहीं कुछ दिन पहले ऐसा ही चोरी का मामला मेरठ से सामने आया था, जहां मेरठ के एक मंदिर में चोर ने बड़े ही भक्ति भाव से चोरी की घटना को अंजाम दिया। चोर पहले मंदिर में घुसा, फिर देवी देवताओं की मूर्तियों को प्रणाम किया, इधर उधर देखा और आखिर में नाग देवता की मूर्ति को अपने झोले में डालकर फुर हो गया। उसकी ये हरकत मंदिर में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। बताया जा रहा है कि शिवलिंग पर नाग देवता की मूर्ति तांबे की बनी थी, चोर उसे ही उठा कर ले गया। पूरी घटना मंदिर के लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है, जिसका वीडियो वायरल हो रहा है। फिलहाल पुलिस अब इस चोर की तलाश कर रही है। अधिकारियों का कहना है कि जल्द ही उसे पकड़ लिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पूरी घटना मेरठ के थाना बवनपुर क्षेत्र के अब्दुल्लापुर की है, जहां एक प्राचीन शिव मंदिर है। मंगलवार को जब इस मंदिर में लोग पूजा के लिए पहुंचे तो उन्हें नाग देवता की मूर्ति गायब मिली, जिसके बाद हड़कंप मच गया। फौरन पुलिस को इसकी सूचना दी गई। जांच पड़ताल के दौरान जब सीसीटीवी चेक किया गया तो पूरी वारदात का पता चला। फुटेज में देखा जा सकता है कि कैसे चोर मंदिर में दाखिल होता है, फिर मूर्ति को प्रणाम करता है। इसके बाद शिवलिंग के ऊपर रखी नाग देवता की मूर्ति को उठाकर अपने झोले में रख देता है, फिर चुपके से मंदिर से नौ दो ग्यारह हो जाता है। वहीं इस मामले में पुलिस का कहना है कि इस मामले की अभी कोई तहरीर नहीं आई है, लेकिन वीडियो का संज्ञान लेते हुए चोर की तलाश की जा रही है। जल्दी चोर को पकड़ लिया जाएगा। तो देखा आपने किस तरह मंदिर में भी अब भगवान सुरक्षित नहीं है, जिसके चलते पुलिस अलर्ट हो गई है और लगातार तगड़े एक्शन ले रही है। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।